हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Chandni में। दोस्तों आज का वीडियो है जो आपका UPSSSC JE 2016 का एग्ज़ाम 19 दिसंबर 2021 को हुआ था। सो फ्रेंड्स, उसी के टेक्निकल सॉल्यूशन के संबंध में है। आज से करीब तीन चार दिन पहले मैंने आपका Non Technical पोर्शन का भी सॉल्यूशन डाल दिया था। अगर आप वो वीडियो देखना चाहें तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, अदरवाइज चैनल पर भी वो वीडियो आपको मिल जाएगा, आप सर्च करके भी देख सकते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो दोस्तों आज के वीडियो की बात करें, आज का वीडियो है जो आपकी कोर ब्रांच है उससे संबंधित है। दोस्तों ये जो मैं आंसर की आपको बताऊंगी ये टेक्स्ट बुक के अनुसार है, Non Technical का भी मैंने टेक्स्ट बुक के ही अनुसार दिया था। ठीक फ्रेंड्स, चार तारीख को टेक्स्ट बुक ने इसकी आंसर की रिलीज की है। सो फ्रेंड्स, उसी के संबंध में ये पूरा वीडियो है, आप अपना आंसर मैच करा लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, टाइम को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए सीधे अपने टॉपिक पे आते हैं। दोस्तों आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, पूरे वीडियो में मैं बीच में कहीं नहीं कहती, अगर आपको वीडियो पसंद आया करे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करिए। ठीक फ्रेंड्स, तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने जो बुकलेट सीरीज ली हुई है वो डी सीरीज ली हुई है। दोस्तों एक स्टूडेंट ने मुझे कमेंट भी किया था कि मैम आप जी सीरीज का बता दीजिए, जब मैंने Non Technical का सॉल्यूशन डाला था। सो फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सारी सीरीज का एक अलग अलग वीडियो बना पाना थोड़ा सा मुश्किल है। दोस्तों सारे क्वेश्चन वही होंगे जो इसमें आपके 125 क्वेश्चन आए हैं, वो डी में भी वही होंगे, ए में भी वही होंगे, बी में भी, जी में भी, सारे वही होंगे, बस उनका क्रमांक बदला होगा। ठीक है, वो आपके डी में आपके दस नंबर में होगा तो बी वाले के हो सकता है वो पंद्रहवें नंबर पे हो। तो दोस्तों इतनी मेहनत आप खुद से भी कर लीजिए, हर सीरीज का एक प्रॉपर वे में वीडियो बना पाना संभव नहीं है। सो फ्रेंड्स, यहाँ मैं फाइनली डी सीरीज का लाई हूँ, आप अपने से क्वेश्चन देख लीजिएगा वो किस नंबर पे है, आप मिला लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। इसके साथ ही दोस्तों जो आज का सॉल्यूशन है वो सिविल ब्रांच के लिए, तो जितने भी हमारे सिविल वाले स्टूडेंट हैं तो उनके लिए वीडियो ये यूजफुल है। ठीक फ्रेंड्स, इसी के साथ ही दोस्तों देख लेते हैं जो पहला प्रश्न है, जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है प्रिज्मी कंपास मुख्यतः किसके लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इसका दोस्तों जो उचित आंसर है वो यहाँ पर दिया हुआ है, आंसर नंबर सी कह रहा है शामिल कोणों इंक्लूडेड एंगल्स को ज्ञात करने के लिए, साथ ही ट्रेवर्सिंग की बियरिंग ज्ञात करने के लिए। ठीक फ्रेंड्स, पहले का आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा सी। ठीक है, आप लोग अपना अपना आंसर मिलाते चलिएगा। ठीक है दोस्तों, दूसरे में कह रहा है आपको मिट्टी का एक नमूना सैंपल दिया जाता है, आपको दिए हुए नमूने में पानी की मात्रा निर्धारित करनी है। ठीक है, और निम्नलिखित में से कौन सी विधि सहायक नहीं है, पूछ रहा कौन सी विधि इसकी है ही नहीं पानी ज्ञात करने के। ठीक है, तो आपकी जो आंसर सही है वो पीपेट विधि है। ठीक है, पीपेट विधि से आप पानी नहीं ज्ञात कर सकते, मीन जलांश नहीं ज्ञात कर सकते। ठीक है, बाकी कैल्शियम कार्बाइड विधि, पिक्नोमीटर विधि, ओवन ड्राई विधि सही है। ठीक फ्रेंड्स, इसी प्रकार जो तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, उसमें आपको दो खालिस्तान दिए हुए हैं, कह रहे हैं इसमें क्या सही उचित शब्द भरा जाएगा। तो दोस्तों जो तीसरे का आंसर है वो आपका डी सही होगा। ठीक है, माइक्रोवेव ईडीएम का उपयोग 100 किलोमीटर की सीमा तक की किया जा सकता है, जबकि इंफ्रारेड का उपयोग तीन किलोमीटर सीमा तक की किया जा सकता है। ठीक फ्रेंड्स, तो आपका जो उचित आंसर होगा वो आंसर नंबर डी होगा। ठीक है, माइक्रोवेव और इंफ्रारेड। ठीक फ्रेंड्स, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है चौथा नंबर। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें पेंट से संबंधित प्रश्न है और कह रहा है मिलान करो कि ए का क्या मिलाना है, दो दो को बी को किससे मिलाना है, सी को किससे, डी को किससे। ठीक है, तो दोस्तों जो चौथे का आंसर है वो उचित मिलान आपका डी हो जाएगा। ठीक है, ए का दो से मिलेगा, बी का चार से, सी का वन से और डी का थ्री से। ठीक है फ्रेंड्स, इसको आप अपना उचित तरीके से मैच करा लीजिएगा, जो जिससे मिले। आंसर मैंने बता दिया आपका आंसर नंबर डी सही है। ठीक है, चौथे का डी। अब आ जाते हैं दोस्तों पांचवें में। पांचवें में आपसे कह रहा है कि मापन की विधियों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है, स्टेटमेंट का प्रश्न है फ्रेंड्स। तो पांचवें में दोस्तों आपको चार स्टेटमेंट दे दिए हैं। अब कह रहा है इन चारों में कौन सा सही है, तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका है सी। ठीक है, केवल बी और सी आपके स्टेटमेंट सही है। ठीक है, केवल बी और सी। ठीक है, बी और सी स्टेटमेंट सही है, तो आंसर आपका इस प्रकार बना आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, पांचवें का सी। अगला बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों जितना भी मैं बता रही हूँ ये आपका एक्सपर्ट टेक्स्ट बुक है। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है छठवां। ठीक है, छठवें में कह रहा है शटरिंग हटाने के लिए निम्नलिखित चरणों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। ठीक, इसका आपको आरोही क्रम बताना है। तो दोस्तों इसमें जो सबसे ए बी सी डी दिया हुआ है इसका जो आरोही क्रम है वो आपका सही आंसर होगा डी। ठीक है, पहले सी हटाएंगे, ठीक, दीवारों के ऊर्ध्वाधर फेस की शटरिंग हटाएंगे, फिर आपका ए हो जाएगा, स्लैब का सॉफिट बनने वाला शटरिंग हटाएंगे। ठीक है, इसी प्रकार आप अगला मैच करा लीजिएगा। ठीक फ्रेंड्स, तो छठवें का आंसर आपका हो जाएगा डी। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है सातवां। सातवें में जैसा कि देख सकते हैं खाली जगह भरना है और उसमें क्या सटीक शब्द आएगा वो आपको पहचानना है। कह रहा है कि जब एक ईंट एक तरफ का लॉन्ग फेस बिना कटे रहता है तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको क्लोजर कहते हैं। सातवें का आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, उसको आपका क्लोजर कहते हैं। क्वीन क्लोजर, किंग क्लोजर आपको पता ही होगा। ठीक फ्रेंड्स, अगला प्रश्न आठवां है। आठवें में दोस्तों कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस मशीन का उपयोग ऊपरी मिट्टी को हटाने के लिए किया जाता है, मतलब आपको डीप एक्सकावेशन नहीं करना है। ठीक फ्रेंड्स, तो वो मशीन है आपकी स्क्रैपर। ठीक है, स्क्रैप कर देना। ठीक है, तो वो आपकी स्क्रैपर हो जाएगी, आंसर नंबर बी सही हो जाएगा इसका। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद आपका नवा है। नवे में दोस्तों आपको कह रहा है पेंट से संबंधित क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक ऑक्सीजन युक्त विलायक सॉल्वेंट है जिसका उपयोग कोटिंग्स के निर्माण में किया जाता है। तो इसका दोस्तों नवे का आंसर है ए। ठीक है, एस्टर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है दसवां। दसवें में आप देख सकते हैं कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सहायक स्टेशन को सही ढंग से परिभाषित करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो दसवें का सही आंसर है आपका ए है, स्टेशन जहां अवलोकन नहीं किए जाते हैं लेकिन स्टेशन पर कोणों का उपयोग ट्रायंगुलेशन श्रृंखला में किया जाता है, ये इसका सही आंसर होगा दसवें का ए। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है ग्यारहवां। ग्यारहवें में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर टैकोमीट्री से संबंधित एक छोटा सा प्रश्न दे दिया था हल करने के लिए। कह रहा है यदि टैकोमीटर के स्टेडिया डायाफ्राम के हेयर क्रॉस की दूरी बारह एम एम है और ऑब्जेक्ट ग्लास की फोकल लंबाई 24 सेंटीमीटर है तो टैकोमीटर का गुणन स्थिरांक क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है 11 का ए, ठीक है, 20 होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो 11 का आपका ए हो गया। इसके बाद दोस्तों बारहवें प्रश्न पर चलते हैं। बारहवें में दोस्तों ये चित्र दे दिया है और कह रहे हैं इस चित्र को पहचानिए, ये संबंधित कौन है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके ऑप्शन आपको दिए हुए तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो बी है, थियोडोलाइट है। ठीक है, सारे दोस्तों मैं नहीं बोल रही हूँ, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो मैं सिर्फ प्रश्न पढ़ रही हूँ और उसका उचित जो आंसर है वो आपको बता रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगला प्रश्न है तेरहवां। तेरहवें में आप देख सकते हैं प्रश्न लिखा हुआ कह रहा है कुल दबाव आपको बताना है। तो इसका दो, दोस्तों जो सही आंसर है वो ए है, एक्स ए होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तेरहवें का सही आंसर है आपका एक्स ए। अब आ जाते हैं चौदहवें प्रश्न में। जैसा कि देख सकते हैं स्टेटमेंट दिया हुआ है, कह रहा है टिम्बर और स्टील शटरिंग के मामले में क्या कथन सही है। ठीक फ्रेंड्स, तो चौदह का आपका सी वाला सही है, स्टील के ढांचे मजबूत टिकाऊ होते हैं और लकड़ी के फॉर्म वर्क की तुलना में लंबा जीवन भी होता है, सभी को पता है। ठीक फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आपका सी सही हुआ। फिर आ जाते हैं पंद्रहवें नंबर के क्वेश्चन पे। ठीक है, कह रहा फाइन एग्रीगेट यहाँ खालिस्तान भरने की चालनी से होकर निकल सकता है, तो पंद्रहवें का आंसर है आपका सी नंबर। ठीक है, four point seven five M M से निकल सकता है। ठीक है, तो पंद्रहवें का आपका हो गया सी। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों सोलहवें में एक प्रश्न दिया हुआ है, इसको आपको हल करना था, तो दोस्तों मैं डायरेक्ट आंसर बता रही हूँ। सोलह का आंसर होगा आपका ए, ग्यारह दशमलव जीरो नौ। ठीक है फ्रेंड्स, ग्यारह दशमलव जीरो नौ होगा इसका आंसर। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है सत्रहवां। सत्रहवां देख सकते हैं फाउंडेशन से संबंधित है, फुटिंग से संबंधित है। कह रहा है आपके सामने जमीन पर एक प्लेन और एक तरफ रेनफोर्समेंट कंक्रीट फुटिंग रखा हुआ है, इसके लिए टी के लिए आपको क्या शर्त बनाए रखनी है। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका सत्रहवें का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है सी। ठीक है, पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसके बाद दोस्तों अब पढ़ लेते हैं अठारहवां। अठारहवां कह रहा है जहाँ ढीली मिट्टी बहुत गहराई तक फैली होती वहाँ निम्नलिखित में से कौन सी नींव को अपनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अठारहवें का जो सही आंसर है वो पाइल फाउंडेशन। सभी को पता है ज़्यादा गहराई और ढीली मिट्टी के लिए पाइल फाउंडेशन को अपनाया जाता है। ठीक फ्रेंड्स, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है उन्नीसवां। उन्नीसवां आपका वाटर सीमेंट रेशियो से संबंधित है। इसका जो सही आंसर है वो डायरेक्ट मैं बता रही हूँ, पॉइंट फोर से पॉइंट सिक्स के बीच होना चाहिए। ठीक फ्रेंड्स, पॉइंट फोर से पॉइंट सिक्स के बीच होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों बीसवां प्रश्न है। बीसवें प्रश्न में आप देख सकते हैं कह रहा है कि निम्नलिखित में से एक अच्छी ईंट का कौन सा घटक है, तो आपका एलुमिना है। ठीक फ्रेंड्स, एलुमिना ही आपकी ईंट में जितने भी कंपोनेंट है उसमें सबसे अच्छा कार्य करता है। ठीक फ्रेंड्स, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है इक्कीसवां। इक्कीसवां दोस्तों आप देख सकते हैं एस्टिमेट से संबंधित है, कह रहा है एक सोसाइटी में पचास हजार लीटर क्षमता का ओवरहेड टैंक बनाया जाना है। ठीक है, उस टैंक की कैपेसिटी आपकी पचास हजार है। ठीक है, और परियोजना का पूछ रहा है प्रारंभिक प्राकलन बनाइए, प्री एस्टिमेट बनाइए, यदि प्रति लीटर तीन रुपए लागत है, तो यहाँ पर रेट दिया हुआ है और कैपेसिटी आपको दे दी, तो पचास हज़ार में तीन का गुणा कर दीजिए तो डेढ़ लाख आएगा। ठीक फ्रेंड्स, अब इसमें आप देख लीजिए डेढ़ लाख कहाँ पर है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर डी नंबर पे, ठीक है, तो आपका इक्कीस का आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, अगला है आपका बाईसवां, बाईसवें में आप देख सकते हैं कह रहा है कि यहाँ पर भी आपको खाली जगह भरनी, तो बाईसवें का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, सी हो जाएगा, ठीक है। अगला बढ़ लेते हैं। इसी प्रकार दोस्तों अब मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर रही हूँ। तेईसवें नंबर का आंसर आप देख सकते हैं यहाँ पर बी हो जाएगा, ठीक फ्रेंड्स, लिक्विड्स, ठीक है, तेईसवें का आंसर आपका बी हो जाएगा। चौबीसवें पे देख लेते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है आप देख सकते हैं चौबीसवां, ठीक फ्रेंड्स, चौबीसवें में भी आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है प्लेन टेबल सर्वे के विकिरण विधि, ठीक है, रेडिएशन मेथड का जो आरोही चरण है उसको क्रम से लिखिए। तो इसका जो डायरेक्ट आंसर है मैं मैं आपको बता रही हूँ, चौबीसवें का आपका आंसर है बी, ठीक फ्रेंड्स, चौबीसवें का आंसर है बी, आप अपनी सीरीज से मैच करा लीजिएगा, ठीक है, A E C D B F, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर हो गया इस प्रकार से बी, चौबीसवें का बी, ध्यान रखिएगा, ठीक फ्रेंड्स। इस प्रकार पच्चीसवें में ये चित्र दिया हुआ है, कह रहा कौन सी वॉल है, तो पच्चीसवें का आपका है रैकिंग वॉल, ठीक है फ्रेंड्स, जो आपकी तिरछी है, ठीक है, तो ये रैकिंग वॉल हो गई, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका दिया हुआ है छब्बीसवां प्रश्न, छब्बीसवें प्रश्न का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है सी, ठीक है, सीजनल वेरिएशन, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ सत्ताईसवां नंबर, सत्ताईसवें नंबर पर जैसा कि देख सकते हैं कांच के बारे में दिया है, कह रहा सही मिलान करिए। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो मैं डायरेक्ट आपको बता रही हूँ, आप मिलान कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। कांच वाला प्रश्न था, इसका आंसर है बी, सत्ताईसवें का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आगे बढ़ लेते हैं, यहाँ पर दिया हुआ एक चित्र और आप कह रहा है आपको चित्र पहचानना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका आंसर है स्प्ले हेडर, ठीक फ्रेंड्स, स्प्ले हेडर, इस चित्र का जो सही आपको सही नाम दिया हुआ है वो स्प्ले हेडर है, ठीक है। अट्ठाईसवें का आपका ए हो जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों उनतीसवें में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रश्न लिखा हुआ है, उनतीसवें का जो सही आंसर है वो आपका है बी, वन पॉइंट फाइव, ठीक फ्रेंड्स, उनतीस नंबर का जो सही आंसर है वो वन पॉइंट फाइव है। दोस्तों सारे प्रश्न आप सही से पढ़ते चलिएगा, सारे प्रश्न पढ़ेंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। मेरा उद्देश्य ये है कि हर प्रश्न का आपको सही उत्तर बता दूं एज पर टेक्स्ट बुक, ठीक है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स तीसवां नंबर, इसमें भी आपको खाली जगह भरनी, कह रहा कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर कोणों को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक फ्रेंड्स। तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो सी, थियोडोलाइट से आपके दोनों ही कोण नप जाते हैं, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों, ठीक है फ्रेंड्स। साथ ही दोस्तों ये जितनी भी आंसर की मैं आपको बता रही हूँ ये टेक्स्ट बुक के अनुसार है, और जब आपकी ऑफिशियल आंसर की आएगी तो उसमें दो से तीन प्रश्न का जो भी डाउट है वो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आइए आगे देख लेते हैं इकतीस नंबर का। इकतीस नंबर देख सकते हैं बीएम से संबंधित है, कह रहा सीमेंट निर्माण के लिए कच्चा माल निम्नलिखित में से किस पत्थर की खदान से निकाला जाता है, तो सभी को पता होगा लाइम स्टोन से, ठीक है, लाइम स्टोन से आपका सीमेंट बनता है, ठीक है, चूनामय पदार्थ और मृत्तिकामय पदार्थ होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार आपका बत्तीस नंबर है, बत्तीस नंबर में कह रहा है धातुकरण की प्रक्रिया में भारतीय रेलवे में पुलों की पेंटिंग के वर्तमान समय में किस धातु का प्रयोग किया जाता है, तो आपका जिंक का प्रयोग किया जाता है, ठीक फ्रेंड्स। बत्तीस नंबर का जो सही आंसर है वो आपका है ए नंबर, ठीक है, जिंक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसके बाद आपको दे रहा है तैंतीस नंबर, ठीक है, तैंतीस नंबर का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका है सी नंबर, ठीक है फ्रेंड्स, टेंसाइल जोन में सभी को पता होगा कि जो आपको सिंगल रेनफोर्स बीम है वो स्टील आपकी कहाँ प्रोवाइड करी जाती है, तो वो यहाँ पर नीचे प्रोवाइड करी जाती है, ठीक, टेंशन जोन में, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर में देख सकते हैं चेन सर्वे से प्रश्न है और सारी चेन को दे दिया है, कह रहा है उनसे उनका मिलान करिए, कौन सी चेन कितनी लंबी है और क्या उसका सही मिलान है, ठीक फ्रेंड्स। तो जो चौंतीस का आंसर है फ्रेंड्स वो यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है, आप मिलान कर लीजिएगा, चौंतीस का जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर पैंतीस नंबर है, पैंतीस का भी आपका जो सही आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, हीटिंग, ठीक फ्रेंड्स। उत्खनन के लिए इन जो दो पत्थर दिए हुए हैं, कह रहा उत्खनन के लिए कौन सा सबसे सटीक मेथड है, तो आपका है हीटिंग मेथड, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों आपका है अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर का जो दोस्तों सही आंसर है वो आपका है ए, ठीक है, प्रिज्मेटिक कंपास, ठीक है, प्रिज्मेटिक कंपास है छत्तीस नंबर का, ठीक। तो अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, देख सकते हैं सैंतीस नंबर न्यूमेरिकल है, आप अपनी सीरीज से मिला लीजिएगा कि ये वाला न्यूमेरिकल कितने नंबर पे है, ठीक फ्रेंड्स। तो सैंतीस का जो सही आंसर है वो सिक्स पॉइंट फाइव फोर लीटर प्रति ग्राम है, ठीक है, प्रति किलोग्राम है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका अड़तीस नंबर है, अड़तीस नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा डी, इसमें भी मिलान करना है आपको, ठीक फ्रेंड्स। जो सही आंसर है इसका हो जाएगा डी, तो आप पूरा मिलान देख लीजिएगा, मिलान से कई सारे प्रश्न आए थे, ठीक फ्रेंड्स, और सबसे ज़्यादा तो सर्वे के ही थे, चौंतीस प्रश्न आए हुए थे, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है थर्टी नाइन, दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फिर से मिलान करने को दिया गया है और ये वाला प्रश्न है एस्टिमेट से संबंधित, जितने भी प्रकार के आपके एस्टिमेट बनते हैं, ठीक है, प्री एस्टिमेट, डिटेल एस्टिमेट, ठीक है, सप्लीमेंट्री एस्टिमेट, रिवाइज एस्टिमेट, तो वो कह रहा है वो किस किस क्रम में और क्या उसका मतलब मीन होता है, ठीक है, आपको वो बताना है। तो इसका जो दोस्तों सही आंसर है उनतालीस का वो आपका है सी, ठीक है, ए का थ्री होगा, बी का वन होगा, सी का फोर होगा, डी का टू होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर देख सकते हैं चालीसवां, ठीक है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग समकोण निर्धारित करने के लिए नहीं किया जाता है, ठीक है। तो आपका दोस्तों आंसर हो जाएगा ए, ऑफसेट रॉड। दोस्तों बगल में यहाँ पर इंग्लिश भी लिखी हुई है, जिसको हिंदी में प्रॉब्लम हो तो आप देख लीजिएगा, मैं ए बी सी करके तो बोल ही रही हूँ, तो आप इसमें देख लीजिएगा कौन सा ए है कौन सा बी है, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर इकतालीसवां, इकतालीसवें में आप देख सकते हैं पूरा पूरे मेथड की उन्होंने प्रक्रिया ही पूछ दी है। एक तरीके से कह रहे हैं कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो ब्रिक की है उसको निकालने का आरोही क्रम क्या है और ए बी सी डी सारे क्रम दे दिए हैं, तो आपको बताना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इकतालीस का सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी, ठीक है फ्रेंड्स। इकतालीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर। बयालीस नंबर में भी कह सकते हैं रिक्त स्थान भरना है और यहाँ पर जो भी जितने मटेरियल है उनके साइज़ दे दिए हैं, ठीक है, जैसे कि सिल्ट है आपका, क्ले है, सैंड है, बजरी है, तो उनके साइज़ के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फिल करना है कि कौन सा बजरी का साइज़ फिट हो रहा है, कौन सा क्या, ठीक है फ्रेंड्स। इसका जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा फ्रेंड्स बी नंबर, ठीक है।
आपका बयालीसवें का आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है तैंतालीस, तैंतालीस में भी देख सकते हैं रिक्त स्थान भरना है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो डी, पहले में किंग पोस्ट दूसरे में क्वीन पोस्ट भरना है, ठीक है, किंग पोस्ट और क्वीन पोस्ट भरना है दोनों खाली स्थानों में, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका है चवालीसवां नंबर, ठीक है फ्रेंड्स, चवालीसवें नंबर का जो सही आंसर है वो आपका बी, ब्लास्ट क्लीनिंग, ठीक फ्रेंड्स, ब्लास्ट क्लीनिंग है आपका चवालीसवें नंबर का, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं पैंतालीस नंबर पे। पैंतालीस नंबर पे आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा प्रश्न दिया हुआ है, इसको भी आपको मिलान करना है, तो इसका 45 का सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक है फ्रेंड्स, 45 का जो सही आंसर है वो आ जाएगा आपका बी नंबर, ठीक है। आप अपना क्वेश्चन मिलान करते हुए चलिएगा, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं छियालीस नंबर का, छियालीस नंबर का जो सही आंसर फ्रेंड्स वो हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, पंद्रह सौ किलोग्राम प्रति घन मीटर, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर में दोस्तों आप देख सकते हैं कई सारी आपको इमेज दे दी है, कह रहा है इनमें से पहचानिए कौन सा आंशिक रूप से क्वार्टर सैंड से बनी हुई है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको इमेज के माध्यम से सैंतालीस नंबर पहचानना था, तो इसका दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, सैंतालीस का आपका हो जाएगा बी, ठीक है। आ जाते हैं अड़तालीस नंबर पे। अड़तालीस नंबर आपका देख सकते हैं ब्रिक्स की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ से संबंधित है, फर्स्ट क्लास की पूछी थी, तो आपका आंसर हो जाएगा बी 105, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका उनचास नंबर है। उनचास नंबर में मैंने बताया था एक दिन कि उस मिट्टी की पहचान करें जो अपने मूल स्थान पर एक ही जगह जमा हो जाती, तो आपका रिजाइडुअल मिट्टी है, ठीक है फ्रेंड्स, आपका बी नंबर सही हो जाएगा, उनचास का आपका हो जाएगा बी, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार फ्रेंड्स अगला प्रश्न है पचासवां नंबर, जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपका एस्टिमेट से संबंधित है, कह रहा है एक दो हज़ार मीटर लंबी सीमेंट कंक्रीट सड़क पर विचार करें जो चार मीटर चौड़ी है और पाँच सेंटीमीटर मोटी है, जो 20 सेंटीमीटर गहरी बजरी के उप आधार बेस को कवर करती है, तो रोड क्रस्ट में बॉक्सिंग कटिंग को ज्ञात करें। तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, पचास का सी दो हज़ार घन मीटर हो जाएगा। इसी तरीके से इसको सॉल्व भी करना है जैसे कि यहाँ बगल में किया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से आपका जो पचासवें का आंसर सही होगा वो होगा सी नंबर दो हज़ार घन मीटर, ठीक है फ्रेंड्स। इसी के बाद आपका अगला प्रश्न है इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो मैं डायरेक्ट आपको बता रही हूँ, वो आपका सी है, ठीक है, कैल्शियम कार्बाइड, इक्यावन का सी है, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है बावन नंबर। बावन नंबर में दोस्तों आपको ये ईंट दे दी है, बॉन्ड दे दिया है और पहचानना है कि कौन सा बॉन्ड है, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले तो यहीं से जान गए हम लोग डेढ़ ईंट की है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सी, डेढ़ ईंट का इंग्लिश बॉन्ड है, ठीक है फ्रेंड्स, डेढ़ ईंट का ये इंग्लिश बॉन्ड है, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों आपको तिरपन नंबर में यूनिट पूछी है, तो तिरपन नंबर का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। आरसीसी और आरबी का जो वर्क है वो आपका घन मीटर में मापते हैं, ठीक है, तिरपन का आपका बी हो जाएगा। चौवन का आप देख सकते हैं यहाँ पर, चौवन का आंसर भी आपका बी हो जाएगा, ठीक है, चौवन का आंसर भी आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है पचपन, ठीक है, पचपन का भी दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, ठीक है, पचपन में भी आपका बी हो जाएगा। ये आप प्रश्न थोड़ा बहुत पढ़ते भी चलिएगा साथ ही साथ, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, ठीक है, छप्पन नंबर में फ्रेंड्स कह रहा है कि बिल्डिंग का टाइप से पहचानिए जिसका एस्टीमेट आप सेंटर लाइन मेथड द्वारा कर सकते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो छप्पन का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा डी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। ठीक है, तीनों का ही आप सेंटर लाइन मेथड के द्वारा आकलन यानी कि एस्टीमेट निकाल सकते हैं। ठीक फ्रेंड्स, इसी प्रकार आपका सत्तावन नंबर है। सत्तावन नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा सी। ठीक है, डेक्लिनेशन। ठीक है फ्रेंड्स, सत्तावन नंबर का आंसर इस प्रकार आपका हो गया सी। ठीक है, अगला प्रश्न पढ़ते हैं अट्ठावन नंबर। अट्ठावन नंबर का दोस्तों कह रहा है आरसीसी में शियर रेनफोर्समेंट द्वारा क्या रोका जा सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अट्ठावन का आपका सही आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, केविंग। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है फिफ्टी नाइन, उनसठ नंबर पे दोस्तों देख सकते हैं, कह रहा है कि कोई भी संरचना है पानी के अंदर, उसमें आपको भवन का निर्माण करना है तो किस प्रकार के चूने का उपयोग करा जाएगा, तो आपका है हाइड्रोलिक लाइम का उपयोग किया जाएगा। तो उनसठ का आपका हो जाएगा बी नंबर। ठीक है दोस्तों, साठ में आ जाते हैं। साठ में दोस्तों यहाँ पर स्टेटमेंट दिया हुआ है और कह रहा है त्रुटियों पर विचार करें, तो साठ का आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, केवल दो। ठीक है फ्रेंड्स, साठ का आंसर हो जाएगा आपका ओनली टू वाला। ठीक है, बी नंबर। ठीक है, इसके बाद दोस्तों क्या इकसठ पर आ जाते हैं। इकसठ पे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं प्लेन टेबल सर्वेक्षण प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित आरेख द्वारा किस विधि को व्यक्त किया जाता है। ये यहाँ पर चित्र दे दिया है, कुल मिला के पूछ रहा है ये कौन सी विधि है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका जो इकसठ का आंसर हो जाएगा वो डी है, इंटरसेक्शन विधि है। ठीक है फ्रेंड, प्लेन टेबल की इंटरसेक्शन विधि है। इसके बाद दोस्तों आपका बासठ नंबर है, बासठ का सही आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों जो तिरसठ का सही आंसर है, तिरसठ का हो जाएगा आपका ए। ठीक है, हालांकि ये डाउटफुल बताया गया है लेकिन अभी फिलहाल यही मान के चलिए तिरसठ का आपका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, कुछ चीज़ें आपकी जब ओरिजिनल आंसर की आएगी ऑफिशियल वेबसाइट से तो दो तीन क्वेश्चन उसके भी माध्यम से क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि अभी कोई भी नहीं जानता आयोग किस क्वेश्चन को सही मान लें और किस क्वेश्चन को गलत मान लें। ये पूरा आपका जो जितना भी डेटा कलेक्ट हुआ वो टेक्स्ट बुक के ही अनुसार हुआ है। ठीक फ्रेंड्स, तो अभी भी कुछ चीज़ें एक दो क्वेश्चन आयोग पर छोड़ दिए गए हैं, हो सकता है वो उसका आंसर दूसरा बता दे। और ये इसी में नहीं, लगभग हर एग्जाम में यही होता है, एक दो प्रश्न तो आयोग कुछ हम लोग सोचते हैं कुछ आंसर आयोग के निकलते हैं। ठीक फ्रेंड्स, उसमें कुछ भी नहीं किया जा सकता। इसी प्रकार दोस्तों जो अगला प्रश्न है यहाँ पर चौंसठ नंबर, चौंसठ नंबर में आप देख सकते हैं जो सही आंसर है वो दस दशमलव नौ चार घन मीटर है। ठीक फ्रेंड्स, चौंसठवें का आंसर आपका हो जाएगा बी। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों पैंसठवां है, पैंसठवें का सही आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है दोस्तों, आप कहीं कहीं आप प्रश्न भी पढ़ते रहिएगा। ठीक है, सारा प्रश्न पढ़ेंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा चला जाएगा। तो पैंसठवें का आंसर है आपका सी। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार आ जाते हैं छाछठ नंबर पर। छाछठ नंबर का दोस्तों आंसर जो है आपका डी सही है। ठीक है फ्रेंड्स, छाछठ नंबर का आपका आंसर डी सही है, आप प्रश्न अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों सड़सठ नंबर पर आ जाते हैं। सड़सठ नंबर पे आप देख सकते हैं इसमें आपको मिलान करना है। ठीक है, कह रहा है सुमेलित कीजिए, यानी कि मिलान कीजिए कौन किससे मिल रहा है। ठीक है, तो सड़सठ का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, ए का तीन से, बी का वन से, सी का चार से, डी का दो से मिलान कराएंगे। ठीक है, सड़सठ नंबर पे।
इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है अड़सठ नंबर। अड़सठ नंबर में कह रहा उन गुणों की पहचान करें जो प्रभावी तनाव इफेक्टिव स्ट्रेस परिवर्तन होने के साथ परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो अड़सठ नंबर का सही आंसर है वो आपका है डी नंबर, ठीक है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों ही, ठीक है फ्रेंड्स। अड़सठ नंबर का जो सही आंसर है वो आपका डी नंबर है, ठीक, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही गुण है, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर देख सकते हैं सिक्सटी नाइन उनहत्तर नंबर, ठीक है। उनहत्तर नंबर में कह रहा है कि वेग सुधार वेलोसिटी करेक्शन के लिए क्या लागू किया जाता है, तो आपका वायुमंडल त्रुटियां लागू करी जाती हैं, ठीक फ्रेंड्स। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, सिक्सटी नाइन का आपका सही आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। अब दोस्तों आ जाते हैं नीचे सेवेंटी नंबर पे, आप देख सकते हैं सत्तर नंबर का प्रश्न है और कह रहा है कि ईयर परचेस के लिए सही सूत्र क्या होगा, तो सत्तर का हो जाएगा आपका ए, सौ बटे ब्याज दर, ठीक है फ्रेंड्स, सौ बटे ब्याज दर आपका ईयर परचेस का सही फार्मूला है, ठीक है। इकहत्तर नंबर पे दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है, इकहत्तर नंबर का जो आंसर है वो आपका है डी नंबर, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है आपका बहत्तर नंबर। बहत्तर नंबर में कह रहा है कि सब्सटेंस बार द्वारा कौन निर्धारित किया जाता है, तो 200 मीटर तक की छोटी दूरी, ठीक है। बहत्तर का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है आपका तिहत्तर नंबर, ठीक है, तिहत्तर नंबर का जो आंसर है आपका हो जाएगा बी, पंप को आपूर्ति की गई ऊर्जा और इम्पेलर में उपलब्ध ऊर्जा का अनुपात, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों आ जाते हैं चौहत्तर नंबर पे। चौहत्तर नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है ए, ठीक है, जीरो कामा हंड्रेड, ठीक है फ्रेंड्स। चौहत्तर नंबर का जो सही आंसर है वो आपका है ए, ठीक है, जीरो कामा हंड्रेड। इसी प्रकार दोस्तों पिछहत्तर प्रश्न में देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको मिलान करना है। मिलान करने में इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका ए नंबर, ठीक है। और आपको क्या मिलान करना है ये भी चीज़ आप प्रश्न अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार इसका जो आंसर बना दोस्तों वो आपका बना ए, ठीक है, पिछहत्तर का आपका आंसर हो गया ए। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है आपका छिहत्तर नंबर। छिहत्तर नंबर जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर चित्र दिया हुआ है, रूफ दिया हुआ है और आपको पहचानना है कि ये कौन सी रूफ है, तो आपका आंसर है यहाँ पर सी, ठीक है, कपल क्लोज रूफ है, ठीक है फ्रेंड्स, कपल क्लोज रूफ है ये आपका छिहत्तर नंबर पे। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है सतहत्तर नंबर। सतहत्तर नंबर का जो सही आंसर फ्रेंड्स वो आपका है बी, टैकोमेट्री सर्वेइंग, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अठहत्तर नंबर है, अठहत्तर नंबर का जो सही आंसर है वो आपका है डी, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है फ्रेंड्स। अठहत्तर नंबर का जो आंसर है वो माइक्रो प्रोसेसर है, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है उन्यासी नंबर। उन्यासी नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है ए, ठीक है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, ठीक है, उन्यासी का आपका है आंसर ए। इसी प्रकार दोस्तों अस्सी नंबर प्रश्न में आ जाते हैं। अस्सी नंबर का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका है सी नंबर, ठीक है, रिफ्लेक्स वॉल्व, ठीक है, अस्सी नंबर का सही आंसर आपका सी, ठीक है, रिफ्लेक्स वॉल्व। इसी प्रकार दोस्तों इक्यासी नंबर दिया हुआ है, इक्यासी नंबर का जो उचित आंसर है वो आपका है बी, ऑटो लेवल, ठीक है फ्रेंड्स। इक्यासी का जो सही आंसर है वो आपका ऑटो लेवल है। फ्रेंड यहाँ मैं वीडियो थोड़ा सा फास्ट कर रही हूँ, आप प्रश्न देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, या फिर आप उसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा अपने बुकलेट सामने रख करके, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार आपका बयासी नंबर है, इसमें फिर से आपको मिलान करना है कि कौन किससे मिल रहा है, कौन कौन किससे सही सुमेल खा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो बयासी नंबर का जो सही आंसर है वो आपका है बी नंबर, ए का दो से, बी का तीन से, सी का चार से, डी का फर्स्ट से, ठीक है फ्रेंड्स।
इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है तिरासी नंबर। तिरासी नंबर में आपको यहाँ पर खाली जगह भरनी है, तो तिरासी नंबर का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, ढलान और पुल सुधार की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें आपको तिरासी का जो सही आंसर है वो आपका है सी नंबर। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर चौरासी है, यहाँ पर एक आपको न्यूमेरिकल दे दिया है छोटा सा, इसका सही आंसर पूछ रहा है, तो चौरासी का जो सही आंसर है वो आपका है सी, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ठीक है फ्रेंड्स, आपका चौरासी का सही आंसर है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है पिचासी नंबर। पिचासी नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है डी नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, जो इसमें परिभाषा पूछी है प्रचलन की, तो वो आपका डी नंबर की परिभाषा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका सही आंसर हो जाएगा इस प्रकार पिचासी का डी। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं छियासी नंबर। छियासी नंबर में भी चित्र दिया हुआ है, कह रहा परीक्षण का नाम बताइए, तो आपका आंसर हो जाएगा कंसिस्टेंसी टेस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका छियासी का हो जाएगा डी। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर सत्तासी में भी आपका एस्टिमेट से संबंधित प्रश्न है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका डी, तीस हज़ार रुपये। ठीक है फ्रेंड्स, सत्तासी का सही आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार आपका अट्ठासी नंबर है। अट्ठासी नंबर का जो दोस्तों सही आंसर है वो आपका डी, सर्वेक्षण का रेडिएशन मेथड। ठीक फ्रेंड्स, अट्ठासी नंबर का हो जाएगा सर्वेक्षण का रेडिएशन मेथड डी नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार दोस्तों आपका अगला प्रश्न है एट्टी नाइन। एट्टी नाइन में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको खाली जगह भरनी कि क्या सही शब्द है, तो इसका सही आंसर है आपका ए। ठीक है, एरोसॉल्स आपका होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देख लेते हैं नब्बे नंबर। नब्बे नंबर में भी आपको मिलान करना है, तो इसका जो सही आंसर है नब्बे नंबर का फ्रेंड्स वो ए हो जाएगा। इसमें भी डाउट है, ये आपका जब रियल की आंसर की आ जाएगी तो उसमें और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, नब्बे नंबर में भी आपका डाउट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार आपका इक्यानवे है। इक्यानवे का दोस्तों जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, इक्यानवे का जो सही आंसर दिया है टेक्स्ट बुक ने वो आपका ए दिया हुआ है। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर बानवे नंबर। बानवे का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है डी। ठीक है, बावन दशमलव छः जीरो मीटर। ठीक है फ्रेंड्स, बावन दशमलव छः जीरो मीटर बानवे का आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों आपका तिरानवे है, तिरानवे बी का आंसर आपका डी हो जाएगा। ठीक, एक बटे पंद्रह से एक बटे बीस। ठीक है, साथ साथ दोस्तों मैं बार बार कह रही हूँ आप अपना प्रश्न अपनी बुकलेट के अनुसार पढ़ते हुए चलिएगा। ठीक है, मैं तिरानवे आपका जो बता रही हूँ सीरीज डी के अनुसार बता रही हूँ। ठीक है, साथ ही दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं चौरानवे नंबर। चौरानवे दोस्तों नंबर का सही आंसर होगा आपका वो होगा बी। ठीक है, चौरानवे का जो सही आंसर है वो आपका होगा बी। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पिचानवे। पिचानवे में आपको एक ये ट्रस्ट वाली रूफ दे दी और कह रहा है उस रूफ को पहचानिए, तो आपका जो चौरानवे का सही आंसर, पंचानवे का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा बी। ठीक है, लीन टू रूफ। ठीक है, पंचानवे का सही आंसर हो जाएगा लीन टू रूफ, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपकी लीन टू रूफ है, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं छियानवे नंबर, ठीक है। छियानवे का मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता रही हूँ, आंसर नंबर होगा इसका यहाँ नीचे दिया हुआ है डी नंबर, ठीक है। आप पूरा ऊपर का प्रश्न पढ़ लीजिएगा, बहुत ज़्यादा लंबा प्रश्न है। तो छियानवे का आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न सत्तानवे नंबर, सत्तानवे नंबर में कह रहा है आपका उस युग उस युग्म की पहचान कीजिए जो सही सुमेलित है, तो आपका बी नंबर सही सुमेलित है, ठीक है फ्रेंड्स, वो सही मैच कर रहा है बी नंबर, ठीक है। तो सत्तानवे का आपका हो जाएगा क्या, बी नंबर, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों आपका अट्ठानवे पे आ जाते हैं। अट्ठानवे पे कह रहा है अट्ठानवे का जो सही आंसर दिया है टेक्स्ट बुक ने वो आपका सी दिया हुआ है। हालांकि ये डाउटफुल भी है क्योंकि अभी जो लेटेस्ट अपडेट आया है उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आपका जो सही आंसर होना चाहिए वो ए होना चाहिए, तीन बराबर परतें ऊंचाई से, ठीक है। लेकिन जो टेक्स्ट बुक ने माना है वो आपका है तीन बराबर परतें आयतन से, तो ये अभी डाउटफुल है, तो जब ये ओरिजिनल आंसर किया जाएगी तो फिर उसी के हिसाब से विचार किया जाएगा, ठीक फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर निन्यानवे नंबर, ठीक है। निन्यानवे का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आज आपका है बी नंबर, एक बटे चार, ठीक है। निन्यानवे का सही आंसर है आपका बी नंबर, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों अगला है आपका हंड्रेड नंबर, जैसा कि देख सकते हैं सौ नंबर के प्रश्न में दोस्तों जो सही आंसर होगा वो आपका डी होगा, ठीक है, ईंधन गैसों का सल्फराइजेशन, ठीक है फ्रेंड्स, आपका हंड्रेड का आंसर हो जाएगा डी। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ एक नंबर, एक सौ एक का आप प्रश्न पढ़ लीजिएगा, इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो डी नंबर है, फ्लो मीटर के अंदर फ्लो प्रोफाइल को स्थिर करना, ठीक है फ्रेंड्स। तो एक सौ एक का आंसर हो गया डी, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक सौ दो दिया हुआ है, एक सौ दो प्रश्न आप देख लीजिएगा, एक सौ दो का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका सी नंबर, ठीक है, सिक्स एफ डी, ठीक है फ्रेंड्स, सिक्स एफ डी इसका सही आंसर होगा। इस प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है एक सौ तीन, ठीक है, एक सौ तीन में आपको कह रहा है कि जल शोधन के संदर्भ में निम्नलिखित प्रक्रिया को व्यवस्थित करें, कि मतलब कौन सा पहला होगा, कौन सा उसके बाद होगा, क्या उसका सिस्टम है, ठीक है फ्रेंड्स। उसका जो सही आंसर है वो आपका ए होगा, ठीक है, पहले सी ई डी बी ए इस तरीके से प्रक्रिया आपको करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपका इस तरीके से आंसर एक सौ तीन का बना जा करके ए, ठीक है, एक सौ तीन का हो गया ए। अब बढ़ते हैं एक सौ चार की तरफ। यहाँ पर जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं एक सौ चार में आपको जो सही आंसर है वो मैं डायरेक्ट आंसर आपको अब इस टाइम बताते हुए चल रही हूँ। यहाँ पर है आपका मूलहास, ठीक है फ्रेंड्स, एक सौ चार का सही आंसर है आपका मूलहास, क्योंकि दोस्तों प्रश्न बहुत ज़्यादा लंबे लंबे हैं, सारे पढ़े नहीं जा सकते, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका है एक सौ पाँच नंबर में, एक सौ पाँच में कह रहा है कंक्रीट का निम्न में से कौन सा ग्रेड मानक या मध्यम शक्ति कंक्रीट की श्रेणी में आता है, ठीक है, आपका स्टैंडर्ड कैटेगरी में पूछ रहा है, ठीक है। तो एक सौ पाँच का सही आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, एम फोर्टी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपका हो जाएगा एक सौ छह नंबर, एक सौ छह नंबर में जो आपका सही आंसर है वो बी, एक सौ पच्चीस वर्ग मीटर, ठीक है, एक सौ छह का सही आंसर हो जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों आपका एक सौ सात नंबर आ जाता है, एक सौ सात का जो सही आंसर है वो आ जाएगा आपका ए नंबर, एस थर्टी ई, ठीक है, साउथ थर्टी एंगल और ईस्ट, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका है एक सौ आठ नंबर, 108 नंबर का दोस्तों जो सही आंसर है वो आपका है बी नंबर, ठीक है, ए अपॉन बी। यहाँ पर आपको कॉम्पैक्टिंग फैक्टर का एक मोटे मोटे तौर पर आपका फार्मूला पूछा है ए बी के फॉर्म में, ठीक है, तो आपका ए अपॉन बी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं 109 नंबर, ठीक है, 109 नंबर का आप प्रश्न पढ़ लीजिएगा। इसका जो कुल क्षेत्रफल आएगा वो आंसर नंबर एक हो जाएगा, ठीक है, ए हो जाएगा टू पॉइंट फोर टू वर्ग मीटर, ठीक है। एक सौ नौ का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका ए हो गया, ठीक है। एक सौ दस में आ जाते हैं, एक सौ दस का दोस्तों जो सही आंसर है आपका ए नंबर है, ठीक है। एक सौ दस का भी जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका ए नंबर है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आ जाते हैं प्रश्न नंबर एक सौ ग्यारह में, कह रहा है छः मीटर से अधिक फैले बीम की शटरिंग को हटाने के लिए कितना समय दिया जाता है, तो एक सौ ग्यारह का सही आंसर है फ्रेंड्स बी नंबर इक्कीस दिन, ठीक है। छः मीटर से अधिक कह रहा है, छः मीटर से कम नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक चित्र दे दिया है, कह रहा है कि इसको पहचानिए, तो आप सभी जानते ही होंगे मेरे हिसाब से, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है फ्रेंड्स। एक सौ बारह का आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, ये एरो है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं एक सौ तेरह नंबर, एक सौ तेरह का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा बी, ठीक है, एक सौ तेरह का हो जाएगा बी। कह रहा है डैम प्रूफ कोर्स डी पी सी की गणना के लिए माप की निम्नलिखित में से कौन सी विधि सही है, तो यहाँ पर आपकी बी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दे, देख सकते हैं एक सौ चौदह नंबर दिया हुआ है, तो कह रहा है कि उन कथनों की पहचान करें जिन्हें सर्वेक्षण में साधारण थियोडोलाइट की सहायता से निष्पादित नहीं किया जा सकता, ठीक है फ्रेंड्स, तो वो आपको पहचान करना है। एक सौ चौदह का आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है, सेकंड और थर्ड को निष्पादित नहीं किया जा सकता, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ देख सकते हैं एक सौ पंद्रह नंबर, ठीक है, अभी जस्ट ऊपर आया हुआ था छः मीटर बीम, छः मीटर से अधिक स्पैन के लिए, वो सिर्फ बीम के लिए था। अब यहाँ देख सकते हैं पूरा आपका शटरिंग से संबंधित सारी चीज़ खोल दी, स्लैब, बीम, कॉलम, दीवार, सारी चीज़ें और सबके डेज हैं, कह रहा सबको मिलाओ, तो कह, ये भी मोटे तौर पर कह सकते हैं कि एक प्रश्न में दस दस प्रश्न घुसे हुए हैं, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं एक सौ पंद्रह का जो सही मिलान है। सो फ्रेंड्स इसका जो सही मिलान है वो आंसर आपका सी सही है, ठीक है। ए को तीन से मिलाएंगे, बी को चार से, सी को दो से, डी को एक से, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ सोलह नंबर, एक सौ सोलह नंबर में खाली स्थान दिया हुआ है, कह रहा सही जगह इसका सही शब्द भरिए, तो एक सौ सोलह का जो सही आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है, एक सौ सोलह का सही आंसर हो जाएगा आपका डी। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न है एक सौ सत्रह नंबर, एक सौ सत्रह नंबर का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, ठीक है, एक सौ सत्रह का आपका हो जाएगा जीरो डिग्री छत्तीस मिनट, ठीक है, एक सौ सत्रह का आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। इसी प्रकार आपका हो जाता है एक सौ अट्ठारह नंबर, एक सौ अट्ठारह में कह रहा है टोटल स्टेशन का उपयोग सीधे गणना के लिए किया जा सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको इसमें से पहचान करनी है कि टोटल स्टेशन का प्रयोग कैसे किया जाता है, तो कौन सा कथन सही है, तो आपका एक सौ अट्ठारह का फ्रेंड्स सही हो जाएगा डी नंबर, केवल एक दो और चार के लिए, ठीक है फ्रेंड्स, केवल एक दो चार के लिए, क्षैतिज कोण, लंबवत कोण और ढालू दूरी के लिए आपका टोटल स्टेशन का प्रयोग गणना के लिए किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका है एक सौ उन्नीस नंबर, ठीक है, एक सौ उन्नीस का आपका सही आंसर है ए नंबर, ठीक है, एक सौ अस्सी डिग्री माइनस इंक्लूडेड एंगल, ठीक है फ्रेंड्स, एक सौ अस्सी डिग्री माइनस इंक्लूडेड एंगल, ये आपका एक सौ 19 का सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम लोग आगे आ गए हैं यहाँ पर 120 नंबर पे, ठीक फ्रेंड्स। इसमें कह रहा है हाइड्रोलिक लिफ्ट निम्नलिखित में से किसके अनुप्रयोग को सर्वोत्तम रूप से दर्शाती है, तो यहाँ पर पास्कल का नियम होगा, ठीक फ्रेंड्स। 20 का आपका हो गया, 120 का हो गया सही आंसर पास्कल का नियम, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर 121 नंबर। 121 दोस्तों आपका एस्टिमेट से संबंधित है। सिंकिंग फंड की गणना भवन के जीवन यानी कि बिल्डिंग लाइफ और भवन के पर किस पर निर्भर करती है, तो स्क्रैप वैल्यू पर निर्भर करती है, ठीक फ्रेंड्स। सिंकिंग फंड आपकी बिल्डिंग लाइफ और भवन के स्क्रैप वैल्यू पर निर्भर करती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो 121 का आंसर हो गया आपका डी नंबर, ठीक है फ्रेंड्स। 121 का आंसर हो गया डी नंबर। अगला बढ़ते हैं 122 नंबर पे। 122 का दोस्तों जो सही आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, निन्यानवे डिग्री 45 मिनट, ठीक है, निन्यानवे डिग्री आपका 45 मिनट, इसका आंसर हो जाएगा 122 का बी नंबर, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों 123 नंबर पे आ जाते हैं। 123 नंबर का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो आपका है डी नंबर, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल पंप, ठीक है। 123 का जो सही आंसर है वो फ्रेंड्स है डी नंबर, सेंट्रीफ्यूगल पंप। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 124 नंबर, ठीक है। 124 नंबर में कह रहा है कि वह विकल्प चुने जो गेबल का सबसे अच्छा वर्णन करता हो। कुल मिला के गेबल की मोटी मोटी परिभाषा पूछ दी कि गेबल होता क्या है, तो इसका आंसर है आपका ए, ठीक है, एक पक्की छत के अंत में बनी दीवार का त्रिकोणीय ऊपरी भाग, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपका आंसर हो जाएगा 124 का ए नंबर, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर सबसे लास्ट प्रश्न आ गया हम लोग का 125 और 125 ही टेक्निकल में प्रश्न थे, ठीक फ्रेंड्स। 125 का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो यहाँ पर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, 1.542 मीटर, ठीक है। हालांकि इसमें भी डाउट है, तो इस प्रकार तीन प्रश्नों में डाउट निकला है एज पर टेक्स्ट बुक, ठीक है। तो वो आपकी जब ओरिजिनल आंसर की आएगी तो ही क्लियर हो सकता है। बाकी कुल मिला के ये मान के चलिए दोस्तों 99.9% ये सारे आंसर लगभग सही हैं। आपका ये मान के चलिए एक या दो प्रश्न में आपके वेरिएशन निकल सकता है जब आपकी UPSSSC ओरिजिनल आंसर की जब रिलीज़ करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो थोड़ा भी अगर हेल्पफुल लगा हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने बहुत सारे फ्रेंड्स से शेयर भी करिएगा, और जितने भी नए लोग हैं जो भी आपकी जूनियर इंजीनियर की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको चैनल को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पर भी आपको टेक्निकल से जुड़ी छोटी मोटी जानकारी मिलती रहेगी। सो फ्रेंड्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।